अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, जैसे कि आप सबको पता है कि 2022 से federal board का एग्जामिनेशन सिस्टम जो है वो टेक्स्ट बुक बेस्ड से चेंज करके SLO बेस्ड कर दिया गया है। और अगर हम इंटरमीडिएट पार्ट वन इंग्लिश की बात करें तो बोर्ड के प्रिस्क्राइब्ड SLOs में से एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है resume राइटिंग या CV राइटिंग का। तो पेपर में resume राइटिंग या CV राइटिंग के ऊपर एट मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। तो आज के lecture में हम resume राइटिंग के प्रॉपर फॉर्मेट को डिस्कस करेंगे और मैं एग्जाम्पल के साथ resume के फॉर्मेट को एक्सप्लेन करूंगा। आम तौर पर resume और CV का एक ही मतलब लिया जाता है, लेकिन आज हम देखेंगे कि resume और CV में टेक्निकल डिफरेंस क्या है। तो जब भी आप किसी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो आप अपनी तमाम क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और स्किल्स को एक डॉक्यूमेंट पर लिखते हैं जिसे आप CV कहते हैं। ओके, तो CV एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है कि जिसमें क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस और स्किल्स जो होते हैं वो डिटेल के साथ लिखे होते हैं। तो ये एक डिटेल्ड डॉक्यूमेंट होता है और इसमें आपकी तमाम जो क्वालिफिकेशन है वो डिटेल के साथ लिखी होती है। जबकि resume जो होता है वो ऐसा डॉक्यूमेंट है कि जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ वो डिटेल्स प्रोवाइड करते हैं कि जो आप की उस जॉब के लिए रेलेवेंट होता है जिसके लिए आप अप्लाई करने जा रहे हैं। ओके, तो जॉब के रेलेवेंट डिटेल्स आप resume के अंदर लिखते हैं। तो उसमें आपको अपनी सारी की सारी इंफॉर्मेशन, एकेडमिक इंफॉर्मेशन लिखने की ज़रूरत नहीं होती, या अपनी सारी की सारी जो एक्सपीरियंस और स्किल्स जो है वो लिखने की ज़रूरत नहीं होती resume के अंदर। Resume में आप सिर्फ और सिर्फ उन फील्ड्स की बात करेंगे, उन चीज़ों की बात करेंगे कि जो कि उस पर्टिकुलर जॉब के लिए रेलेवेंट होंगे, उस और उसमें आप एक्स्ट्रा जो डिटेल है वो नहीं देंगे। सो CV जो है वो शॉर्ट फॉर्म है करिकुलम वीटाई की, जो कि लैटिन लैंग्वेज से लिया गया है, करिकुलम वीटाई। ओके, तो इसको हम शॉर्ट में कहते हैं CV। So a CV is a detailed document that highlights a person's education, skills and experience. It displays a person's abilities to present to potential employers. So it is a longer academic diary that includes all your experience, certificates and publications. It may consist of several pages. Okay, तो CV जो है वो एक डिटेल्ड डॉक्यूमेंट है जिसमें आप की एजुकेशन, स्किल्स और एक्सपीरियंस डिटेल के साथ लिखा होगा।
Okay, तो इसमें आपकी एकेडमिक्स जो हैं वो बड़ी तफसील के साथ, डिटेल के साथ लिखी होंगी और एक CV जो है वो कई पेजेस पर मुश्तमिल हो सकती है। A resume is also a CV, but it is not as detailed as a usual CV. It is a brief and short summary of your work experience and background relevant to the job you are applying to. It usually contains one or two pages. Okay, तो दूसरी तरफ जो resume है वो जो है वो CV की तरह ही होगी, CV की एक किस्म होगी, लेकिन वो इतनी डिटेल्ड नहीं होगी, उसमें इतनी डिटेल नहीं होगी जो कि CV में होती है। तो ये शॉर्ट होगी और इसमें सिर्फ वो एक्सपीरियंस और बैकग्राउंड दिया जाएगा जो आपकी जॉब से रेलेवेंट है। और resume जो है वो अमूमन एक या दो पेजेस पर मुश्तमिल हो सकती है। Okay, so this is the technical difference between a CV and a resume. तो अब हम देख लेते हैं कि resume का जो प्रॉपर फॉर्मेट है एग्ज़ाम के अंदर, तो वो हम क्या लिखेंगे। तो resume का जो फॉर्मेट है वो इस तरह से होगा और इस फॉर्मेट को अब हम एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करेंगे। Write your resume for the post of manager advertised in the newspaper. तो फॉर एग्जांपल हमने मैनेजर की पोस्ट के लिए resume लिखनी है, तो उसको इस फॉर्मेट में हम कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले है नेम। तो नेम और एड्रेस जो होते हैं resume के अंदर, जो एग्ज़ाम के अंदर हम resume लिखेंगे तो उसमें हमने रियल नेम और रियल एड्रेस जो है वो नहीं लिखने होते। तो यहाँ पे हम नेम की जगह लिखेंगे ए बी सी और एड्रेस की जगह हम लिख सकते हैं L M N sector Islamabad. तो यहाँ पे आप कोई भी अल्फ़ाबेट्स लिख सकते हैं, पी क्यू आर या L M N. So L M N sector Islamabad. तो यहाँ पे हमने रियल एड्रेस नहीं लिखना। तो फिर हमने लिखनी है डेट ऑफ बर्थ। तो डेट ऑफ बर्थ का जो फॉर्मेट होगा वो इस तरह होगा, ज़ीरो ज़ीरो और फिर उसके बाद हमने, यानी सबसे पहले हमने टू ज़ीरोज़ लिखने हैं। तो ये शो करते हैं डेट को, क्योंकि हमारी जो डेट होती है वो टू डिजिट्स पे होती है। उसके बाद फिर हमने मंथ लिखना है, तो वो मार्च हो सकता है, अप्रैल है, मई है, जुलाई है, जो भी है। फिर उसके बाद हमने कॉमा लिखना है और उसके बाद हमने फोर ज़ीरोज़ डालने हैं। तो ये फोर ज़ीरोज़ ईयर को शो करते हैं, जिस तरह 2022, तो यहाँ पे फोर डिजिट्स होंगे, तो हम यहाँ पे फोर ज़ीरोज़ लिखेंगे। उसके बाद नेशनैलिटी में हम लिख देंगे पाकिस्तानी, और कॉन्टैक्ट का जो फॉर्मेट होगा वो होगा प्लस नाइन टू और उसके बाद टेन ज़ीरोज़। और ईमेल को हम इस तरह लिख सकते हैं A B C at email dot com. तो ये जनरल जो है फॉर्मेट होगा ईमेल का। ओके, तो उसके बाद एक लाइन है और फिर उसके बाद हम ऑब्जेक्टिव लिखेंगे। तो ऑब्जेक्टिव में हम जो है वो लिखेंगे कि जिस पोजीशन के लिए, पोस्ट के लिए हम अप्लाई कर रहे हैं तो उसका हमारा मकसद क्या है, बेसिकली ऑब्जेक्टिव क्या है। तो ऑब्जेक्टिव में मैं ये लिख सकता हूँ, to make a dynamic career in a competitive environment by putting in continuous hard work and devotion. तो ऑब्जेक्टिव जो है वो आप कुछ भी लिख सकते हैं, वो डिफरेंट जॉब्स के साथ साथ डिफरेंटली वो लिखा जा सकता है। फिर उसके बाद है एजुकेशन। तो एजुकेशन में तो आपने सबसे पहले डिग्री का नाम लिख देना है, फिर ईयर ऑफ पासिंग, फिर percentage marks and then board या यूनिवर्सिटी जहाँ से वो डिग्री आपने की है। तो for example B S economics, year of passing 2021, percentage marks 90% and the university is Punjab University. और फिर intermediate, year of passing 2019, percentage marks 85% और बोर्ड है federal board of intermediate and secondary education FBISE। फिर matriculation 2017, percentage marks 88% और बोर्ड अगेन FBISE। तो यहाँ पे हमने एजुकेशन डिटेल्स दे दी हैं, जिसमें हमने degree, year of passing, percentage marks और बोर्ड या यूनिवर्सिटी का नाम लिख दिया। फिर उसके बाद हमने देना है एक्सपीरियंस। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ worked as an administrator in XYZ Institute Islamabad. तो यहाँ पे हमने एक्सपीरियंस भी जो है वो जॉब के रेलेवेंट देना है, क्योंकि ये resume है तो हमने एक्सपीरियंस जो है वो जॉब से रेलेवेंट देना है। सिर्फ वही एक्सपीरियंस लिखना है जो हमारी जॉब से रेलेवेंट है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया कि Worked as an administrator in XYZ Institute Islamabad. और यहाँ पे भी देखें मैंने इंस्टीट्यूट का नाम नहीं लिखा, एक्स वाई जेड इंस्टीट्यूट लिख दिया। फिर उसके बाद हम दे देते हैं कंप्यूटर स्किल्स। कंप्यूटर स्किल्स के अंदर हम लिख सकते हैं operating system and software installation, MS Office, internet and networking. तो ये कुछ बेसिक कंप्यूटर स्किल्स हैं जो आप लिख सकते हैं। उसके बाद है हॉबीज़। तो हॉबीज़ में reading books, writing and watching news. तो ये आप डिफरेंट भी लिख सकते हैं। फिर है रेफरेंसेस। तो रेफरेंसेस के अंदर आपने वो डिटेल्स देनी है जिनसे अदारा आपके बारे में फर्दर इंफॉर्मेशन हासिल कर सकता है। यानी जिस अदारे में आप अप्लाई करने जा रहे हैं तो वो अगर आपसे रेलेवेंट मज़ीद इंफॉर्मेशन लेना चाहता हो तो वो उन रेफरेंसेस से ले सकता है। तो वो यूजुअली जो रेफरेंसेस होते हैं वो वो लोग हो सकते हैं या कोई और इदारा हो सकता है कि जहाँ पे आपने काम किया हो, तो वहाँ से आपके बारे में फर्दर इंफॉर्मेशन ली जा सकती है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि references will be provided on demand. जब रेफरेंसेस जो है वो आपसे पूछे जाएंगे तो आप रेफरेंसेस जो है वो उनको प्रोवाइड कर देंगे। तो ये जो resume राइटिंग का फॉर्मेट है एग्ज़ाम के अंदर हमने इसको फॉलो करना है। तो ये resume writing format आपको PDF फॉर्म में नीचे डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके इसको अपने पास सेव कर सकते हैं।